हेलो दोस्तों, मैं ले आकर आ कर चुका हूँ आपका सेट 5 Hindi का 10 क्लास का, जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आप लोग को ऑलरेडी हम बता चुके थे कि सेट 5 जब बहुत जल्दी लेने लेकर के आ रहे हैं, तो चलिए मैं लेकर के आ गया हूँ। आप लोग अच्छे से तैयारी कीजिए, मैं आपके साथ हर हमेशा खड़ा रहूँगा। चलिए सबसे पहला क्वेश्चन दिया हुआ गद्यांश है, और ये गद्यांश बहुत महत्वपूर्ण है। देखिए क्वेश्चन पढ़िए, गद्यांश पहले पढ़िए। हमारे जीवन में साहित्य का बहुत महत्व है। साहित्य मानव जीवन को वाणी देने के साथ साथ समाज का पथ प्रदर्शन भी करता है। साहित्य मानव जीवन के अतीत का ज्ञान कराता है, वर्तमान का यथार्थ चित्रण करता है और भविष्य के निर्माण की प्रेरणा भी देता है। किसी समाज का साहित्य क्षीण होने लगे तो समाज भी रसातल में रसातल को चला जाता है। साहित्य सूर्य की भांति समाज और समस्त विकारों का हरण करता है। साहित्य ही हमें मनुष्य की कोटि में बनाए रखता है और मानवीय गुणों में गुणों से भर देता है। कितना अच्छा लिखा हुआ है, ठीक है। चलिए अगला इसमें क्वेश्चन पढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन है, हमारे जीवन में किसका महत्व है? तो पहला क्वेश्चन, हमारे जीवन में किसका महत्व? पैसों का महत्व तो ऑलरेडी है, लेकिन यहाँ पे जो बात किया गया वो किसका बात किया गया? साहित्य का बात किया गया। आंसर हो जाएगा क्या? आंसर हो जाएगा साहित्य का, ठीक है। अगला है, साहित्य मानव जीवन का क्या है? तो साहित्य जो मानव जीवन का है वो है पथ प्रदर्शक, ठीक है। साहित्य जो है हम लोगों को रास्ता दिखाता है आगे चलने के लिए। अगला क्वेश्चन है, समाज रसातल को कब चला जाता है? जब जब साहित्य क्या होने लगता है? क्षीण होने लगे। आंसर हो जाएगा सी नंबर। अगला क्वेश्चन है, समाज किसकी भांति समाज के समस्त विकारों का हरण करता है? तो हो जाएगा सूर्य की भांति, ठीक है। यानी आंसर हो जाएगा सूर्य की भांति। अगला क्वेश्चन है, उपयुक्त गद्यांश की उचित शीर्षक दें। तो मुझे ऐसा लगता है कि इस जो हम लोग का अभी जो कहानी पढ़े उसका कहानी का आंसर हो सकता है साहित्य का महत्व। नहीं, साहित्य हमारे लिए क्या कर सकता है, साहित्य हमें क्यों जरूरी है, ठीक है। तो इसका महत्व ही हम लोगों को आगे चल करके इसमें रास्ता दिखाता है, तो साहित्य का महत्व हम लोग उसका उचित शीर्षक दे सकते हैं। अगला है क्वेश्चन जो पद्यांश दिया हुआ है ये 6 से 10 नंबर तक के लिए है। तो यहाँ पे पूछा गया है, यानी इसमें क्वेश्चन किया गया तो हमें क्या नहीं काटना चाहिए। ये सबसे पहले पढ़ते हैं पद्यांश। मत काटो तुम यह पेड़ है यह लज्जा वसन, इस माँ वसुंधरा के इस संहार के बाद अशोक की तरह सचमुच तुम बहुत पछताओगे। बोलो फिर किसकी गोद में सिर छुपाओगे, शीतल छाया फिर कहाँ से पाओगे, कहाँ से पाओगे फिर कल, कहाँ से मिलेगा शस्य श्यामला को सींचने वाला जल। रेगिस्तान में तब्दील हो जाएंगे खेत, बरसेंगे कहाँ से घुमड़ कर बादल, थके हुए मुसाफिर पाएंगे कहाँ से श्रमहारी छाया। कितना अच्छा कविता दिया हुआ, इसको याद आप लोग कीजिए, अच्छा लगेगा। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन किया गया है, पहला क्वेश्चन क्या किया गया आप लोग को पढ़ के सुनाई दिया, हमें क्या काटना नहीं चाहिए? तो हम लोगों को पेड़ नहीं काटना चाहिए, क्योंकि पेड़ से ही हम लोगों को इतना अच्छा हवा मिलता है, इतना अच्छा वातावरण मिलता है, वो पेड़ के कारण ही मिलता है।
अगला क्वेश्चन है, संहार के बाद किसकी तरह पछताएंगे? तो किसकी तरह पछताएंगे? वो पछताएंगे अशोक की तरह। अभी कहानी अभी कविता में पढ़ रहे थे ना, अशोक की तरह पछताएंगे। पेड़ हमें क्या देते हैं? तो वो देते हैं हमारा शीतल छाया देते हैं। गर्म हवा देते हैं क्या? नहीं देते हैं। रेगिस्तान वो भी नहीं देते हैं। परिश्रम वो भी नहीं देते हैं। देते हैं क्या? शीतल छाया देते हैं। अगला क्वेश्चन है, सस्य श्यामला किसे कहा गया है? ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा हरी भरी धरती को कहा गया है। सस्य श्यामला जैसा हो जाता है हरी भरी धरती को। अगला है, काव्यांश का एक उपयुक्त शीर्षक दें। तो हम लोग इस शीर्षक का क्या हम लोग दे सकते हैं? हम लोग दे सकते हैं पेड़ पौधे का संहार जो हो रहा है वो शीर्षक दे सकते हैं। हरे भरे पौधे को पेड़ के बारे में तो बाद में बात किया गया ना, तो उसका बचाव करने के लिए हम लोग ये शीर्षक दे सकते हैं। ठीक है, अगला है, व्याकरण से कौन सा वाक्य सकर्मक क्रिया का उदाहरण है? ठीक है, तो इससे आसान क्वेश्चन कोई हो ही नहीं सकता है। तो इसमें क्या दिया है? सकर्मक। तो यहाँ पे क्वेश्चन करना आप लोग को पता ही है, राम कार चला रहा है, क्या चला रहा है? कार चला रहा है। तो आंसर हो जाएगा ए नंबर। क्यों? क्योंकि आप बी सी और डी में पूछ के देखिए क्वेश्चन, इसका आंसर मिलता है। तोता उड़ता है, क्या उड़ता है? तो क्या उड़ता है? तोता तो उड़ रहा है, लेकिन क्या उड़ रहा है नहीं पता ना। तो वह सोता है, क्या सोता है नहीं पता। बच्चा हंसता है, क्या हंसता है नहीं पता। तो आंसर क्या हो जाएगा? ए नंबर हो जाएगा। अगला है, कौन सा वाक्य अकर्मक क्रिया का उदाहरण है? अकर्मक क्रिया वही जो बोले कि जिसमें आंसर ना मिले वो हो जाएगा अकर्मक क्रिया। सीता पत्र लिखती है, क्या लिख रही है? पत्र लिख रही है। रीता सिनेमा देखती है, क्या देख रही है? सिनेमा देख रही है। श्याम ने गाना गाया, क्या गाया? गाना गाया। तो आंसर क्या हो जाएगा? मयूर नाचता है, तो मयूर क्या नाचता है? मयूर कुछ नहीं नाचता है। तो आंसर हो जाएगा मयूर नाचता है, आंसर हो जाएगा बी नंबर। ठीक है, तो याद रखिए इसको, आंसर हो जाएगा बी नंबर। अगला क्वेश्चन है, कौन सा तारा का एक अर्थ है? तारा का क्या अर्थ होता है? वो चमक नहीं होता है, वो होता है नक्षत्र एक प्रकार का। ठीक है, तो हो जाएगा आंसर सी नंबर। अगला क्वेश्चन है, दो या दो से अधिक पदों के मेल को हम लोग क्या कहते हैं? उसको कहते हैं समास। क्या कहते हैं? समास कहते हैं उसको। अगला है, आजीवन कौन सा समास है? तो ये हो जाएगा अव्ययी भाव। ठीक है, इसका चर्चा भी हम क्लास में करेंगे अच्छे से। चलिए अगला क्वेश्चन है, नीला हैजा कंठ किस समास का विग्रह है? तो ये हो जाएगा कर्मधारय। ठीक है, नीला है जो कंठ यानी नीलकंठ किस समास का विग्रह है? वो कर्मधारय का विग्रह है। अगला क्वेश्चन है, राजकुमार शब्द इसमें से कौन सा समास है? तो वो हो जाएगा तत्पुरुष समास। ठीक है, अगला है, जो जैसा करता है वह वैसा ही पाता है, रचना के आधार पर वाक्य का भेद करें, भेद बताएं। यानी आप लोग को तो बताए थे ना, जैसा वैसा जो और वह रहेगा, तो उसे हम लोग कौन सा वाक्य बोल सकते हैं? उसको बोल सकते हैं मिश्र वाक्य। यहाँ पे देखिए, जो है ना, जो जैसा वह वैसा। तो ये जो है जो और सो का बात कर रहा है इसमें, तो आंसर हो जाएगा क्या, मिश्र वाक्य उसको बोलते हैं, यानी एक दूसरे के ऊपर डिपेंड करता है ये। अगर एक लाइन ना रहे तो इस लाइन का मतलब ही नहीं पता चलता। अगला क्वेश्चन है, आंसर यहाँ पे ध्यान रखिए, आंसर हो जाएगा सी नंबर, ठीक है, मिश्र वाक्य। अगला क्वेश्चन है, मीरा के द्वारा पुस्तक पढ़ी गई कौन सा वाच्य है? वो हो जाएगा, वो हो जाएगा मीरा के द्वारा। यहाँ पे देखिए जैसे द्वारा के द्वारा आएगा ना तो आप समझ जाइए कि कर्मवाच्य होगा वो, ठीक है ना, किसी के द्वारा कराना आने काम है वो, तो हो जाएगा कर्मवाच्य। अगला है, जिन शब्दों के रूप में लिंग, वचन, काल, क्रिया, कारक आदि के कारण कोई परिवर्तन नहीं होता उन्हें अव्यय कहते हैं। अव्यय के दूसरे किस नाम से जानते हैं हम लोग, बताओ, बताइए तो। तो यह होता है अविकारी, यानी अव्यय को हम लोग क्या बोल सकते हैं, अविकारी बोल सकते हैं। अगला है क्वेश्चन जो आपको पद्यांश दिया हुआ है, तो चलिए इसको पढ़ते हैं। हमारी हरी हारिल की लकड़ी, मन करम वचन नंदन उर, या दृढ़ करी पकरी, जागत सोवत स्वप्न दिवस निशि कान कान जकरी, सुनत जोग लागत है ऐसे ज्यों करोई ककरी, सू तो व्याधि उनको ले आए देखी सुनी न करी, यह तो सुर तिन्ही ले सौंपो जिनकी मन चकरी। कितना अच्छा कविता दिया हुआ है। तो इसमें क्वेश्चन किया गया है, प्रस्तुत पद, पद के रचनाकार कौन है? तो यह रचनाकार जो है वो है सूरदास, याद रखिएगा, ठीक है, क्योंकि यही क्वेश्चन हम एक तारीख को करने वाले हैं। ये सब क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है, गोपियों की दशा किस पक्षी की तरह हो गई है? वो हो गई किस पक्षी की तरह? हारिल की तरह। यहाँ पे क्वेश्चन तो अभी कविता तो पढ़ के सुनाई है ना, हारिल वहाँ पे पूछा गया, हारिल। हारिल होता है क्या पता है? जो काठ वाला नहीं होता, यानी काठ को लेकर के काठ, काठ खोदता है उसको बोलता है हारिल। अगला है, गोपियों को उद्भव द्वारा किया गया योग का ज्ञान किसके समान लगता है? वो लगता है कड़वी ककरी के समान, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, गोपियां जागते सोते सपने में दिन रात किसका नाम जपती रहती है? कृष्ण का जपती रहती है ना, कृष्ण कृष्ण हर समय बोलती रहती है गोपियां। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्नों का सही विकल्प का चयन कीजिए। यह दंतुरित मुस्कान कविता के कवि का नाम क्या है? तो वह है नागार्जुन, याद रखिएगा, ठीक है। घेर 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 धराधार ओ, यह पंक्ति किस कविता से ली गई है? यह ली गई है फसल कविता से। आंसर क्या हो जाएगा? फसल हो जाएगा। अगला है, अट नहीं रही कविता में किस आभा हट नहीं रही है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा बादलों की, ठीक है। अगला है आंसर क्वेश्चन, यह दंतुरित मुस्कान में कवि को एकटक कौन निहार रहा है? तो वो निहार रहा है शिशु, ठीक है। शिशु जो है कवि को एकटक निहार रहा है, अच्छे से देख रहा है। अगला क्वेश्चन है, बाल गोविंद भगत वाला, ठीक है, बाल गोविंद भगत मंझले कद कटोरे चिट्टे आदमी थे, साठ के ऊपर से ही होंगे, बाल पक गए थे यानी बूढ़ा थे, लंबी दाढ़ी या जटा जूट तो नहीं रखते थे, किंतु हमेशा उनका चेहरा सफ़ेद बालों से ही जगमग किए रहता, कपड़े बिल्कुल कम पहनते, कमर में एक लंगोटी मात्र और सिर में कबीर पंथियों से कनपट्टी टोपी, जैसे हम लोग आजकल किसानों को नहीं पहनता वैसे ही। जब जाड़ा आता तब काली कमली कमली ऊपर से ओढ़े रहते, मस्तक पर हमेशा चमकता हुआ रामानंदी चंदन, यानी कितना ये अच्छा चीज़ है सोचिए, यानी ऐसे ही रहते हैं आजकल बड़े बुजुर्ग जो हैं। जो नाक के एक छोर से ही औरतों के टीके की तरह शुरू होता है, गले में तुलसी की जड़ों को एक बेडोल माला बांधते रहते। कितना अच्छा कहानी दिया हुआ है। बाल गोविंद भगत कैसे कद के थे? तो मंझोले कद के थे। यहाँ पे तो देख रहे हैं ना मंझोले कद, तो आंसर क्या हो जाएगा? मंझोले कद के। अगला क्वेश्चन है, बाल गोविंद भगत की उम्र कितनी होगी? यहाँ पे जो दिया हुआ है देखिए, यहाँ पे साठ के ऊपर ही उसकी होंगी उम्र, यहाँ पे दिया हुआ ना साठ के ऊपर ही होंगी, बाल पक गए थे, बूढ़ा थे तो साठ के ऊपर ही होगा, यानी साठ वर्ष के, आंसर हो जाएगा साठ के ऊपर। अगला क्वेश्चन है, बाल गोविंद भगत की टोपी कैसी थी? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? कबीर पंथी जैसी थी। यहाँ पे तो भी पढ़ के सुनाई है ना, यहाँ पे देखिए कबीर पंथियों की सी थी कनपट्टी टोपी, यहाँ पे देखिए। अगला क्वेश्चन है, बाल गोविंद भगत गले में कैसी माला बांधे रहते थे? माला फूलों की जड़ों की बेडोल माला, लास्ट वाला लाइन में देख पढ़ के देखिए, ये वाला मिल जाएगा आंसर। यहाँ पे देखिए गले में तुलसी की जड़ों का एक बेडोल माला बांधे रहते थे। अगला क्वेश्चन है, बाल गोविंद भगत पाठ के लेखक कौन हैं? तो पाठ के लेखक हैं रामवृक्ष बेनीपुरी, याद रखिएगा ये सब क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट, यानी पाठ के साथ साथ इसका लेखक का नाम हम बहुत जल्दी आप लोगों को लिखा देंगे, तो लिख लीजिएगा और इसको अच्छे से याद कर लीजिएगा, क्योंकि ये वाला क्वेश्चन के आंसर आपको पद्यांश या गद्यांश में नहीं मिलने वाला, ठीक है, इसको अपने से आपको लिखना होगा। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित प्रश्नों के सही विकल्प पर चयन कीजिए। हवलदार साहब क्यों कस्बे से गुजरते थे? तो वो गुजरते थे कंपनी के काम के सिलसिले में, आंसर हो जाएगा कंपनी के काम के सिलसिले में, आंसर हो जाएगा डी नंबर। अगला क्वेश्चन है, नेताजी का चश्मा पाठ में कैप्टन कौन है? ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? चश्मे वाला कैप्टन था। अगला क्वेश्चन है, नेताजी का चश्मा पाठ में पान वाला उदास क्यों हो गया? कैप्टन की मृत्यु हो गई, इस कारण से वह उदास हो गया था। <clears throat> अगला क्वेश्चन है, फिर गद्यांश यह माता से केवल दूध पीने तक का नाता तक का नाता था, इसलिए पिताजी के साथ ही हम ही हम भी बाहर की बैठक में सोया करते थे। वह अपने साथ ही में हमें उठाते और साथ ही नहला धुला कर पूजा पर बिठा लेते। हम भभूत का तिलक लगा देने के लिए उनको दिक करने लगते थे। कुछ हंस कर, कुछ झुंझला कर और कुछ डांट कर वह हमारे चौड़े लीलार में त्रिपुंड कर देते थे। यानी नहीं होता एक तिलक जैसा तीन अंगुली से लगाते हैं हम लोग, वही तो त्रिपुंड कर देते थे।
<clears throat> हमारे लीलार में भभूत बहुत खूब खिलती खुलती थी, सिर में लंबी लंबी जटाएं थी, भभूत रमाने से हम खासे बम भोला बन जाते थे। आहा हा, कितना अच्छा कहानी है। यानी इसका क्वेश्चन का आंसर अभी देने में मज़ा लगेगा। देखिए, माता का आंचल कहानी के लेखक कौन है? ये जो लेखक वाला कहानी वाला है ना, ये सबको आप लोग को याद करना पड़ेगा, लेखक कि इनका लेखक कौन है। तो ये हम लिखा देंगे बहुत जल्दी क्लास में ही, तो आप लोग टेंशन मत लीजिए। तो चलिए इसका आंसर पढ़ लेते हैं। माता का आंचल का जो है शिव पूजन सहाय होगा आंसर। क्या होगा? शिव पूजन सहाय, याद रखिएगा। भोला नाथ का वास्तविक नाम क्या था? तो इसका वास्तविक नाम था तारकेश्वर नाथ, ठीक है। यानी भोलानाथ यानी ये बम भोला जो बन जाता तो बच्चा का नाम, ठीक है, तो इसका नाम था तारकेश्वर नाथ। अगला है <clears throat> लीलार शब्द का क्या मतलब है? लीलार शब्द का मतलब क्या होता है? उसका मतलब होता है ललाट, यानी सिर पर, यानी इस जगह जो लगाते हैं उसको बोलते हैं लीलार। वो लाली नहीं है, ललिमा नहीं है, लाल रंग नहीं, वो हो गया ललाट, जिसको बोलते हैं सर, हम लोग सिर बोलते हैं। अगला है भोलानाथ के सिर में क्या थी? तो भोलानाथ के सिर पे लंबी लंबी जटाएँ थी, घुंघराले बाल नहीं थे उनके, लंबे लंबे जटाएँ, यानी कंघी से जो नहीं खुलता है तो वो होता जटाएँ, ठीक है। भोलानाथ के सिर में क्या थी? लंबे लंबे जटाएँ। तो चलिए चालीस क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है, आप लोग अच्छे से तैयारी कीजिए। और ये पाँच सेट ऑलरेडी कंप्लीट हो गया है। आप लोग एक तारीख का एग्जाम के लिए अच्छे से तैयारी कीजिए ताकि नंबर अच्छा आए, और एग्जाम के साथ के लिए ही भी साथ में तैयारी कीजिए। चलिए इतना कहकर मैं वीडियो को एंड करता हूँ। और साथ ही साथ जिन्होंने मेरा chennal को सब्सक्राइब नहीं किया है वो ज़रूर से कर लें, क्योंकि टेंथ और ट्वेल्थ का बहुत सारा अपडेट मैं इस chennal में देते रहता हूँ। साथ ही कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी आगे चल करके हो सकता है डालेंगे, तो आप लोगों के लिए अच्छा रहेगा कि तभी जब आप लोग इसको सब्सक्राइब करके रखिएगा। चलिए तब तक के लिए धन्यवाद।